जय हिंद। आज के Defence Update वीडियो में भारत के next generation fighter jet programme यानी कि AMCA के बारे में बात करेंगे। इसके अलावा क्या भारत को AMCA का एक डाउनग्रेडेड वेरिएंट यानी कि 4.5 जनरेशन का AMCA डेवलप करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, तो इसके बारे में डिटेल से बताने वाला हूँ। तो मेरे डिफेंस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे डिफेंस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें और comment सेक्शन में जय हिंद जय भारत जरूर लिखेगा। तो आज के Defence Update वीडियो शुरू करते हैं। तो भारत का AMCA मीडियम कैटेगरी का नेक्स्ट जनरेशन यानी कि पाँचवीं पीढ़ी का फाइटर जेट होने वाला है। पर कई रिपोर्टों में यह बताया गया है कि यह पाँचवीं पीढ़ी का नहीं 5.5 जनरेशन का होने वाला है। तो सबसे पहले बात करें कि भारत को AMCA डेवलप करने की ज़रूरत क्यों महसूस हुई, तो इससे पहले भारत रशिया के साथ FGFA programme में शामिल था और S U fifty seven Felon के बेस के ऊपर ही एक FGFA यानी कि फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट को डेवलप करने वाले थे। पर इसके पीछे कई वजह रही जिसकी वजह से भारत ने इस प्रोग्राम को छोड़ दिया। तो वजह यह थी कि रशिया के द्वारा बार-बार इस प्रोजेक्ट को फंडिंग की जाए। इसके अलावा इस प्रोजेक्ट की जो S U fifty seven Felon की जो स्टेल्थ कैरेक्टरिस्टिक है और आर सी एस ज़्यादा होने की वजह से भारत ने इस प्रोजेक्ट से अपनी राह को अलग कर लिया। इसके अलावा भारत ने अपना एक AMCA नाम का प्रोजेक्ट को शुरू किया जो कि एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट यानी कि मीडियम कैटेगरी का एक फिफ्थ जनरेशन प्रोग्राम है। तो अभी फिलहाल भारत AMCA प्रोजेक्ट की डेवलपमेंट में बहुत ही ज़्यादा तेज़ी दिखा रहा है। इसके अलावा AMCA के लिए एक नेक्स्ट जनरेशन का उत्तम मार्क थ्री रडार को भी डेवलप किया जा रहा है जो कि गैलियम नाइट्राइट के टीआर मॉड्यूल होने वाले हैं। इसके अलावा AMCA के इंजन के बारे में बात करें तो इनिशियली GE का F four one four engine ही AMCA मार्क वन में यूज़ किया जाएगा, जो कि एक single engine dry thrust 58 kilo newton और आफ्टर बर्नर 98 किलो न्यूटन तक थ्रस्ट को प्रोड्यूस कर सकता है। और इसके अलावा AMCA के जो एडवांस वेरिएंट यानी कि AMCA मार्क टू आएंगे उसके लिए एक जॉइंटली नया इंजन को डेवलप किया जाएगा। इसके अलावा AMCA के लिए रडार एब्जॉर्बर मटेरियल और अलग-अलग टेक्नोलॉजी को डेवलप अभी फिलहाल किया जा रहा है। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल कि क्यों ना AMCA का ही एक डाउनग्रेडेड वेरिएंट को डेवलप किया जाए जो कि भारत की जो फाइटर जेट की घटती हुई स्ट्रेंथ है उसको मेंटेन कर सके। तो यह भी पॉसिबल है क्योंकि एक बार आप फिफ्थ जनरेशन की टेक्नोलॉजी डेवलप कर लोगे तो उससे डाउनग्रेडेड टेक्नोलॉजी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल नहीं होगी और भारत बड़ी ही आसानी से AMCA का एक डाउनग्रेडेड वेरिएंट भी डेवलप कर सकता है जो कि कॉस्ट में एक फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट से कम होगी। इसके अलावा डाउनग्रेडेड AMCA की जो मेंटेनेंस कॉस्ट है वो भी AMCA से कम ही रहने वाला है और यह एक्सपोर्ट मार्केट के लिए भी एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन साबित हो सकता है। और जो कंट्रियाँ एक फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट को अफोर्ड नहीं कर सकती हैं उस टाइप की कंट्रियाँ इस फाइटर जेट को खरीद सकती है। और ये तो हो गई AMCA के बाद। तो AMCA पहली टेस्ट फ्लाइट कब लेगा? तो 2025 तक AMCA की पहली टेस्ट फ्लाइट हो सकती है और 2027-28 तक भारतीय वायुसेना में AMCA को शामिल कर लिया जा सकता है। तो अगर आपको मेरा इन्फॉर्मेटिव वीडियो अच्छा लगे तो please subscribe my channel. Thank you for.